नमस्ते। एक चीज जो हर मनुष्य को पीड़ित करती है वो है संसार में पीड़ा। कुछ लोग पीड़ा से पीड़ित होते हैं और कुछ इस विचार से पीड़ित होते हैं कि संसार में पीड़ा क्यों है। और शायद इसी में संकेत भी है कि पीड़ा क्यों है, क्योंकि यदि संसार में पीड़ा नहीं होती तो ये प्रश्न नहीं उठाते कि ये संसार क्यों है, मैं क्यों हूँ, पीड़ा क्यों है। कोई खोज नहीं होती। एक ऐसा संसार जहाँ पीड़ा ही नहीं होती वहाँ खोज भी नहीं होती। तो पहला तो हम इसी में देखते हैं कि पीड़ा हम लोगों को हमारे कंफर्ट जोन, जिन छोटे से दायरे में हम जीवन को जीते हैं, श्वास लेते हैं, उसको सब कुछ समझ लेते हैं, उसमें से बाहर निकलने की चेष्टा है, वो चेष्टा करवाती है। ये और बात है कि जैसे आजकल भी हो रहा है कि हम उस पीड़ा में मनुष्य को जो हल देते हैं वो वास्तव में हमारी पीड़ा को हरता तो है, लेकिन पीड़ा के प्रयोजन को पूरा नहीं होने देता है। और वो एग्जाम्पल अभी जो साइंस और Spirituality की हो रही थी, उसका परफेक्ट एग्जाम्पल है किरमी कीड़ा, जो कैटरपिलर होता है। तो कैटरपिलर जैसे जैसे बड़ा होता है, खाता रहता है, बड़ा होता रहता है, और अपने ही शरीर से एक तरल पदार्थ निकाल करके वो शरीर उसका एक कुकून के अंदर, एक कुकून के अंदर जाने लगता है, कुकून बढ़ने लगता है, चारों तरफ उसके खोल आवरण की तरह उस कृमि कीड़े के अंदर बढ़ने लगता है। तो वास्तव में ये कुकून उसके अंदर जो जाता है वो क्यों होता है? अगर आप प्रकृति की दृष्टि से देखें तो चूंकि वो दबाव महसूस करता है, वो अपने अंदर से छटपटाता है बाहर निकलने के लिए। ये वृत्ति है ना, जब आपके ऊपर चारों तरफ से एक छटपटाहट होती है तो आप बाहर निकलना चाहते हो। तो प्रकृति ने ऐसा प्रावधान किया है कि जब उसके अंदर छटपटाहट होगी तो एक समय वही छटपटाहट के कारण उसके अंदर पंख उगने शुरू होंगे, और एक दिन वही तड़प उसको उस खोल को तोड़ करके, जैसे हम देखते हैं हिरण्यकश्यप की कहानी में कि जड़ तत्व को तोड़ करके प्रहलाद की पुकार को सुनकर नरसिंह अवतार निकलते हैं, तो उस खोल को तोड़ करके एक बड़ी सुंदर बटरफ्लाई तितली बनकर उड़ पड़ेगा। लेकिन मनुष्य को ये स्वीकार नहीं है। मनुष्य कहता है ओ हो हो कीड़ा, तुझे बड़ी पीड़ा हो रही है, पर भगवान ने देखो कितना अन्याय किया है, कैसा है भगवान। या कहता है कीड़ा तूने क्या कर्म किया था, क्या नहीं किया था। और हैं ऐसे सर्जन्स हैं जो जाके कीड़े के आवरण को सर्जरी कर देंगे और उसके पैसे भी मिल जाएंगे कि देखो कीड़े की पेन दूर हो गई। कीड़ा तो बड़ा खुश होगा, उसको तो पता ही नहीं है कि मेरे भविष्य में तितली बनना लिखा था। कीड़ा क्या होगा, बड़ा प्रसन्न होगा कि अरे कोई आया सर्जन जिसने मेरे इस पेन से मुझे छुटकारा मिला, दे दिया। लेकिन वास्तव में वो छुटकारा पेन से तो, पीड़ा से तो मिल गया, लेकिन उसका भविष्य भी अधूरा रह गया। तो पहली चीज हमें पीड़ा के बारे में ये समझनी कि पीड़ा ये संकेत है कि हम जीवन में जो जीवन अभी जी रहे हैं वो अपूर्ण है। पीड़ा हमें पूर्णता, जीवन की अपूर्णता का बोध कराती है, साथ में पूर्णता की अभिप्सा जगाती है। अगर आप ये समझ के चलते हैं जीवन में कि सब अच्छा है, तो जब सब अच्छा होता है तो हम क्या करते हैं? हम कहते हैं सब अच्छा है, बस भगवान तेरा शुक्रिया है। <laughs> माता जी बताती हैं कि ग्रेस के दो एस्पेक्ट हैं, एक है शांति, और माँ कहती हैं पीस अभी भी एक ऐसा एस्पेक्ट है जो मनुष्य जिसके लिए कुलबुलाता है कि मुझे शांति मिल जाए, शांति मिल जाए, कैसे भी मिल जाए। तो भगवान कुछ क्षण रिजर्व करते हैं उसके लिए शांति के, सब हर किसी के जीवन में। कोई कोई दिन ऐसा होता है ना, बड़े आपको अच्छी शांति मिलती है, सब अच्छा, आप कहते हो ऐसे ही मेरा जीवन <laughs> चलता रहे। <laughs> लेकिन यदि ऐसे ही जीवन चलता रहे तो भगवान का जो दूसरा एस्पेक्ट है, ये सृष्टि केवल शांति प्राप्त करने के लिए नहीं बनी है, शांति आधार है सृष्टि का, लेकिन सृष्टि का जो मूल उद्देश्य है वो आनंद है। तो दूसरा एस्पेक्ट जो ग्रेस का है, मैं आप बताती हूँ, वो प्रगति। तो प्रगति का मतलब है कि हम जिन सीमाओं में हैं उससे आगे बढ़ने जाने की चाह। प्रगति का मूल रूप में अगर अर्थ है, चाहे किसी भी लेवल पर आप देख लीजिए, इसको जनरलाइज कर दें, मन है, थोड़ा सा उसने पढ़ा, खुश हो गया, मुझे बीए की डिग्री मिल गई, जॉब मिल गया। लेकिन जिनके अंदर प्रगति की चाह होती है वो ज्ञान के अंतिम छोर तक पहुंचना चाहते हैं। वो तब तक नहीं रुकते हैं जब तक वो उस एकमेव सत्य को नहीं पा लेते जिससे सारी सृष्टि निकली है। उसी प्रकार से प्रेम, प्रेम एक जिनके अंदर प्रगति की चाह नहीं, अच्छा बहुत अच्छा है, हस्बैंड बहुत अच्छे हैं, वाइफ बहुत अच्छी है, बच्चे बहुत अच्छे हैं, लेकिन जिसके अंदर प्रगति की चाह होती है वो उससे असंतुष्ट रहता है। वो चाहता है कि नहीं, प्रेम ऐसा हो जिसके अंदर कंप्लीट आत्मोत्सर्ग का भाव हो, हमेशा माधुर्य हो, कभी कोई झगड़ा नहीं हो, सदैव सामंजस्य हो। अब देखा जाए संसार में ये मॉडल नहीं है, लेकिन इसी के कारण मनुष्य के अंदर भगवान की ओर भक्ति की चाह होती है, क्योंकि वो संसार में सब जगह प्रेम को अपूर्ण पाता है तो वो पूर्ण की ओर मुड़ता है इसी प्रेम को लेकर। वही प्रेम जब भगवान की ओर मुड़ जाता है तो भक्ति बन जाता है वो। और Sri Aurobindo आगे की बात बताते हैं कि उस प्रेम को धरती पर प्रकट करना। तो जीवन में प्रगति के लिए हमको अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना होता है। यदि मनुष्य सचेतन रूप से प्रगति का मार्ग पकड़ ले। हर चीज में हृदय की बात हुई, प्राण की बात हुई, आप अपनी सीमाओं को पहुँचते हैं, आप पाना चाहते हैं और, लेकिन शरीर और प्राण की सीमाएँ हैं, तो क्या होता है, उसके कारण पीड़ा होती है। तो उस पीड़ा से बाहर निकलने के लिए आप प्रयास करते हैं। तो पीड़ा हमें प्रयास के लिए उद्यत करती है। दो प्रकार के लोग हैं, एक पीड़ा में टूट जाते हैं, अधिकतर ऐसे होते हैं, और जब टूटते हैं तो वो अपने भगवान को, स्वयं को कोसते रहते हैं। मतलब कोसना सबसे आसान काम है मनुष्य के लिए। <laughs> लेकिन वास्तव में पीड़ा आती है हमें प्रगति का मार्ग खोलने के लिए। तो ये मुख्य चीज हमको ये समझनी है कि पीड़ा कष्ट किसी इस कारण से नहीं है कि हमने कोई पाप किया, भगवान हमें दंडित कर रहा है। शायद हमने कोई पुण्य किया है, इस कारण भगवान हमको सीमाओं में नहीं रहने देना चाह रहे हैं। इसलिए द्रौपदी के साथ वो होता है जो एक साम्राज्ञी के साथ पूरे भारतवर्ष के इतिहास में शायद नहीं हुआ होगा। पांडवों के साथ वो होता है, इतना छल अन्याय आप कल्पना नहीं कर सकते कि इतने सबल सक्षम, मतलब अर्जुन और भीम ने जो जो कांड किए, कीचक उपकीचक सारे सारे सौ सौ कौरवों को मार डालना, लिटरली ऑलमोस्ट बेयर हैंडेड, ये कोई साधारण व्यक्ति है? उस व्यक्ति को भीमसेन, अर्जुन जिनका सानी नहीं था, इवन कहा जाता है महाभारत में कि यदि किसी व्यक्ति के पास क्षमता थी एक क्षण में एक सारी सेना को नष्ट करने की, तो वास्तव में वो ना भीष्म के पास थी, ना द्रोण के पास थी, ना कर्ण के पास थी, वो अर्जुन के पास थी, क्योंकि उनके पास ऐसा अस्त्र था जो सबसे विनाशकारी है, और वो है पाशुपत। उसका कोई काट नहीं है, वो शिव जी का डिस्ट्रक्टिव वेपन है। आप स्वयं सोचिए, उसमें शिव जी विद्यमान है जो तांडव के पूरी सृष्टि को प्रलय ला सकते हैं। लेकिन अर्जुन ने ऐसा नहीं किया। लेकिन वो अर्जुन, भीम, युधिष्ठिर जो धर्मराज है स्वयं, वो जंगल जंगल भटक रहे हैं, तेरह साल भटक रहे हैं, कभी उनका ये खो जाता है, वो खो जाता है। तो ये जो हमारी जो पीड़ा के साथ जुड़े हुई मानसिकताएँ हैं कि भगवान किसी को दंड दे रहा है पीड़ा देकर, सच तो ये है कि अगर जीवन में खाली सुख ही सुख है तो थोड़ा सा शंका करना कि भगवान भूल तो नहीं है। <laughs> उनको याद दिलाना, प्रभु याद है ना, मैं भी हूँ, मेरा नाम लिखा है ना आपकी डायरी में। ये नहीं कि पीड़ा प्रगति का मार्ग है, नहीं, लेकिन पीड़ा जीवन में आती है क्योंकि हम प्रगति का मार्ग सहज रूप से नहीं अपनाते। दूसरी चीज जो हमें समझनी है कि जीवन में घटना एक चीज है, पीड़ा एक उसका रिएक्शन है। तो जब Sri Aurobindo सनलिट पाथ की बात करते हैं तो लोग कहते हैं वो तो सनलिट पाथ पे, हर कोई समझता है वो सनलिट पाथ पे चल रहा है, वो एक दूसरी बात है। जैसे हर कोई समझता है मैं तो सच्चा हूँ, सत्यमेव जयते, मेरे साथ मैं क्यों हार गया, तो वो, वो एक दूसरी भ्रांति है। लेकिन मुख्य चीज ये, सनलिट पाथ पर भी हम चलते हैं, जीवन में घटनाएँ आएँगी, लेकिन सनलिट पाथ पर जो व्यक्ति चलता है उसको उस एटीट्यूड से लेता है कि वो घटना उसको पीड़ा नहीं पहुंचाती है।
वो उसके लिए प्रगति का, हर्ष का विषय बन जाती है। और दूसरा व्यक्ति ऐसा भी है कि जीवन में सब कुछ अच्छा है। आप सोचिए, दुर्योधन इतना भयभीत रहता था। अगर आप दुर्योधन की पढ़े कहानी, उसके जीवन में इतना अधिक असुरक्षा का भाव था कि वो सुसाइड करना चाहता था, क्योंकि असुरक्षा थी। मतलब लाक्षागृह कर दिया, उसके बाद ये गायब हो गए। खुद भी बलशाली है, इतनी बड़ी सेना है, लेकिन असुरक्षा का भाव, मुझे ये नहीं दोगे तो मैं आत्महत्या कर लूँगा, ऐसा व्यक्ति। तो हमें ये जानना चाहिए कि घटनाएँ हमें पीड़ित नहीं करती, परिस्थितियाँ नहीं हमें पीड़ित करती, अवस्थाएँ हमें पीड़ित करती हैं। जितने हम संकुचित होंगे उतना हम पीड़ित होंगे, जितने विशाल होंगे उतना हम कम पीड़ित होंगे। और इसका एक उदाहरण अक्सर जो मैं देता हूं वो यह है कि कुएँ में जल है या एक मटके में जल है, आप उसमें छोटा सा पत्थर डालते हैं तो क्या आवाज आती है? टटाक या डुबुक आवाज आती है ना। वो पसंद नहीं आता उसको, ये क्या आ गया अंदर में, तो पूरा जल रिएक्ट करता है, हल्का सा उसमें रिपिल आती उठता है। आप तालाब में डालते हैं तो एक हल्की सी आवाज होती है, फिर तालाब स्थिर हो जाता है। नदी में डालते हैं, पता ही नहीं चला कहाँ चला गया पत्थर, तो आप और बड़ा पत्थर उठा करके डालते हैं तो नदी उसको भी बहा के ले जाती है। और समुद्र में माउंट एवरेस्ट उठा के डाल देते हैं, माउंट एवरेस्ट समुद्र के अंदर, एक्चुअली माउंट एवरेस्ट से ज़्यादा हिमालय से ऊँचा पहाड़ समुद्र के अंदर है। वो समुद्र कहता है आ जाओ तुम भी। न्यूक्लियर एक्सप्लोजन होता है, इसलिए सारे टेस्ट वहीं पर होते हैं ना समुद्र में। न्यूक्लियर एक्सप्लोजन होता है, हल्का सा प्रकंपन होगा उसके अंदर। क्यों? क्योंकि विशाल है। तो जितना हम सीमित होंगे चेतना में, संकुचित होंगे, उतने पीड़ित होंगे। और संकुचित सीमित करने का कारण क्या होता है? मूल कारण अहंग भाव। ये खासकर अच्छा, पशुओं में एक विचित्र विशालता होती है, क्योंकि वो प्राण चिन्ह में है, उनके अंदर इंडिविजुअलिटी नहीं है। तो वो पशु सारे पशु जाति के साथ, वो अपने टाइप के साथ आइडेंटिफाइड है। मनुष्य के अंदर इंडिविजुअलिटी है, ये एक मार्ग है, उसको इस पथ से जाना है, वो एक अलग बात है। लेकिन उसके कारण वो इतना संकुचित हो जाता है, उसका दायरा, कि वो ये समझने लगता है कि जैसे मैं सोचता हूं, जैसे मैं समझता हूं, वही एकमात्र सत्य है। और तब अगर उसके घर में बेटा या बहू ऐसे आ जाएँ जो दूसरा, दूसरी तरह से सोचते हैं, तो बस शुरू हो जाती पीड़ा। लेकिन वो पीड़ा क्या है? वो एक विशालता का आवाहन है, आमंत्रण है। बैठिए, सोचिए, जीवन को सोचने के और भी तरी-, तरीके हैं, उसके अंदर में छिपे सत्य को पकड़िए।
तो ये अहम भाव के कारण पीड़ा होती है, क्योंकि हमने सीमित हर चीज को, भगवान का कंसेप्ट भी हमारा सीमित है। अगर मेरे जीवन में सब मेरी दृष्टि से अच्छा हो रहा है तो भगवान अच्छे हैं, और अगर मेरी दृष्टि के अनुसार, मेरी मर्जी के अनुसार नहीं हो रहा तो भगवान अच्छे नहीं हैं। तो ये एक हमारी सीमा के कारण हम पीड़ित होते हैं। तो ये अहम भाव द्वंद्वात्मक प्रतिक्रिया देता है जीवन के घटनाओं को। और द्वंद्व क्या होते हैं? अच्छा बुरा, सुख दुख इत्यादि इत्यादि। लेकिन आत्मा का क्या भाव होता है? सोल, वो हर चीज को सोख के उसको इक्विवेलेंट उसका क्या बन, बदल देती है <laughs> वो आनंद में। मुझे एक हंस रहा था क्योंकि एक बात याद आ गई, किसी ने कुछ समय पूर्व मिट्टी को सोने में बदलने की बात की थी। तो <laughs> सोल ऐसे ही कुछ करती है, <laughs> आप उसको मिट्टी दीजिए वो कंचन में बदल देती है, क्योंकि उसका स्वभाव है ऐसा। आप अगर उसके हाथ में मिट्टी दे देंगे, और इसका एक टिपिकल एग्जाम्पल है वो तपस्वी और भक्त दोनों तपस्या कर रहे हैं। नारद जी से कहते हैं जरा पूछ के आइए भगवान विष्णु से कब आएँगे। तो तपस्वी को जब कहा गया कि भगवान तीन जन्म बाद मिलेंगे, ओ my God तीन जन्म बाद, क्योंकि वो मन प्राण तपस्या जो होती है ना उसमें आपका पर्सनल एफर्ट बहुत ज़्यादा होता है, उत्सर्ग का समर्पण का भाव नहीं है। तो कहता है फिर मैं इस जन्म में क्यों तपस्या करूं, उठ के चल देता है, घर गृहस्थी संभाल ले। भक्त को कहते हैं देखो पेड़ पे कितने वृक्ष हैं, अनगिनत हैं, उतने समय के बाद भगवान विष्णु आएँगे। अरे आएँगे, उसके लिए इतना ही काफी है, उसने वो सुना ही नहीं, इतने जन्मों के बाद, it's irrelevant. भगवान आएँगे, उन्होंने कहा आएँगे, ठीक सुना तो नारद जी, हाँ आएँगे। वो आनंद से कूदने लगता है और भगवान प्रकट हो जाते हैं, क्योंकि भक्ति के अंदर चैत्य का भाव होता है। इतना काफी है कि भगवान आएँगे, वो चैत्य भाव है। तो चैत्य भाव जहाँ होता है वहाँ हर चीज आनंद में बदल जाती है। तो ये एक दूसरा अहम का भाव। तीसरा, कष्ट और पीड़ा की उत्पत्ति कहाँ से होती है? और इस जो दूसरा हम लोगों ने बात की, इसमें जो चैत्य का भाव होता है, माँ ने बड़ी सुंदर ढंग से, Sri Aurobindo ने भी इसको कहा है कि a smile was her return to pleasure and pain. चैत्य भाव की पहचान क्या होती है? माँ कहती हैं, माँ से किसी ने पूछा कि माँ what is the way to recognise this psychological attitude soul को लेकर के, ये एक प्रश्न पूरा मुझे ध्यान नहीं है, लेकिन ये था कि जिसका चैत्य जागृत है उसका जीवन के प्रति क्या एटीट्यूड होता है। माता जी कहती हैं, a smile in all circumstances of life, a smile in all circumstances of life. पहाड़ भी टूट रहा है तो मुस्कुरा रहे, क्यों? चैत्य को पता है पहाड़ के पीछे खड़े तो वही है, <laughs> मुझे भी उन्होंने ही सहारा दिया हुआ है। तो ये जब हम शिफ्ट करते हैं अपनी चेतना को सरफेस से गहराई में, तो पीड़ा वैनिश हो जाती है। बाहर जाते हैं तो पीड़ा, अच्छी चीज में जो आपकी कल्याण के लिए उसमें भी पीड़ा होगी, क्योंकि वो चेतना ऐसी है।
तीसरा, प्राण तत्व के कारण दुख होता है, पीड़ा होती है। प्राण तत्व के कारण क्यों होता है? क्योंकि प्राण तत्व के अंदर बहुत सारी इच्छाएँ होती हैं, तो वो ड्रिवन बाई डिजायर्स। तो डिजायर्स से जो ड्रिवन जीवन है, वो पुराने समय में जो कोयले की गाड़ी होती थी ना, तो कोयले की गाड़ी में क्या होता है, आपको ले जाती गाड़ी, लेकिन धुआँ बहुत निकलता है उसमें से, और वो थोड़ी दूर ले जाती है, अप स्लोप आ गई ना तो वहाँ रुक जाती है, नहीं जा पाती है। तो पुराने समय में हम लोग बहुत होता है, इंजन फेल हो गया तो इंजन आ रहा है कहीं और से आ रहा है पीछे से, आप दो घंटे बैठे रहिए। तो डिजायर्स आर लाइक दैट, झटके में आपको ले जाएँगे, वो स्टार्ट ऐसे होगी, लेकिन थोड़ा दूर जाके उसमें चूक चूक धीरे धीरे उसके अंदर, क्योंकि डिजायर्स को कॉन्स्टेंटली आपको पोषित करना है। जहाँ एक मानव संबंध भी, जहाँ एक डिजायर का रिलेशन होता है, जहाँ एक व्यक्ति दूसरे की इच्छा को पूरा कर रहा है, तो आप देखें कि वो समाप्ति नहीं होती, वो एक अंधा कुआँ है। आप जितना डाल रहे हैं और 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 <laughs> आप एक माँ का संबंध था ना ऐसे कि divine love, she is pouring and pouring. एक दिन माता जी की दृष्टि अगर उधर नहीं, माँ आप अब समझ गया मुझसे प्यार नहीं करती हैं, आप उसको प्यार करती हैं। <laughs> कितने पत्र हैं ऐसे ऐसे लोग जिनका नाम लीजन है, but they could, they felt कि आज माँ हमें प्यार नहीं कर रही, अब माँ ने प्यार करना छोड़ दिया। अब Sri Aurobindo बताते हैं कि उनकी अपनी भी माँ की जीवन है, उसमें बहुत विशाल है, <laughs> उसमें आप केवल तुम्हारे लिए नहीं है, लेकिन फिर भी इस प्रकार का भाव होता है। ये जब हम इच्छाओं से चलते हैं ना, तो जीवन बहुत दुखी हो जाता है। तो इच्छाओं की जगह हम क्या करें? इच्छा नहीं हो तो फिर कैसे चलेगा जीवन? एक और शक्ति जो ओरिजिनल पावर है, डिवाइन शक्ति, भागवत संकल्प। भागवत संकल्प कैसे जागृत होगा? एक भावावेश के रूप में, एक गहराई में, एक सजेशन के रूप में, एक हल्का सा एक प्रकंपन के रूप में, या एक इंस्पिरेशन प्रेरणा के रूप में। और यदि वो नहीं है, जबरदस्ती हम कुछ करने की चेष्टा कर रहे हैं, तो वो फिर इच्छा हमारी करी। इच्छा में कई बार हम लोग, साधारण मनुष्य एक ड्यूटी का भाव ले आता है, वो इच्छा को मॉडरेट करता है, बहुत अच्छी बात है। रजस को तमो, सत्वगुण से हम प्रयास करते हैं कि नहीं, हम इच्छाओं से नहीं चलेंगे, कर्तव्य के कारण चलेंगे। जो सत्वगुण प्रधान व्यक्ति है वैसे करते हैं, जीवन को ले जाते हैं, और अच्छा है, वो आपको तैयार कर देता है स्पिरिचुअल लाइफ के लिए। लेकिन साधारण व्यक्ति ना कर्तव्य से करता है, ना वो कोई हायर इम्पल्शन में करता है, वो तो इच्छाओं के बल पर चलता है। तो इच्छाओं का तो ये है, अटैचमेंट और इच्छा जहाँ है वहाँ दुख होगा। Sri Aurobindo का एक पत्र है, blows do not come to you because there is something bad in you. कुछ लोग ये भी एक्सट्रीम ले लेते हैं, जब तमोगुण का हावी हो जाता है ना, कहते हैं देखो मैं कितना बुरा हूँ, भगवान ने चुना है मुझे पीड़ा देने के लिए, उनको बड़ा मजा आ रहा है, पीड़ा दे रहे हैं मुझे भगवान बेचारे अननेसेसरी, उनको हम भगवान को क्यों पीड़ा देंगे, वो तो आनंद देना चाहते हैं, कभी नहीं चाहते हैं कि हमको दुख दें, लेकिन दुख प्रकट होते हैं क्यों? Sri Aurobindo कहते हैं blows come to all. Why? Because people are attached with things which are in their nature transient.
आप किसी चीज से अगर जुड़ जाएँगे जो जाने वाली है तो आपको दुख होगा, आज नहीं तो कल। तो हमें कैसे जुड़ना चाहिए? जुड़ना नहीं चाहिए? नहीं, वो तो संन्यासी लोग करते हैं। हमें दो तरह से जुड़ना चाहिए। एक, हम जुड़ें, पूरी तरह अपना रोल करें जैसे जीवन मुक्त करता है, लेकिन आप ये जान लें कि ये वस्तु अस्थाई है लेकिन प्रेम स्थायी है। ये मूल अंतर है दोनों में। ये चला जाएगा, आज नहीं तो कल जाएगा, लेकिन प्रेम सतत प्रकट रहेगा। और दूसरा तरीका यह है, जो अल्टीमेट तरीका है, कि आप सारी सृष्टि में बिल्कुल निरपेक्ष भाव से प्रेम डालते रहें, तो आप जुड़ेंगे सब चीज से, सब कुछ बढ़ता रहेगा, लेकिन आप अपने लिए आपका जो स्टोर है डिवाइन से कनेक्टेड है, तो आप वहाँ से रिसीव कर रहे हैं। तो ये एक दूसरा तरीका है संसार से जुड़ने का। लेकिन जब हम इच्छाओं से जुड़ते हैं तो पीड़ा होती है। माँ कहती है because we are attach to things, things से नहीं अटैच होना है। हर चीज के पीछे उसका एक मूल्य होता है, एक डिवाइन ट्रूथ होता है, उस डिवाइन ट्रूथ को बस पकड़ना है। और एक चौथा कारण जो प्रमुख कारण है, ये तीन कारण तो लोग कहते रहे अपने अपने समय पर और उसका मार्ग भी दिखाया। बुद्ध देव ने बताया कि कामनाएँ, इच्छाएँ, इनसे दुख होता है, और मार्ग उन्होंने दिखाया एट फोल्ड पाथ जिससे हम इससे मुक्त हो जाते हैं। लेकिन जो मूल कारण है, और भी एक उससे भी भयंकर कारण, जो असली कारण है, वो है जड़ तत्व के इम्परफेक्शन का। हम जैसे ही शरीर में जन्म लेते हैं तो हम क्या पहनते हैं? वो लबादा, पीपीई सूट ओरिजिनल। लेकिन ये पीपीई सूट हमको प्रोटेक्ट नहीं करता है, हमको और भयभीत कर देता है। जैसे ही हम ये शरीर धारण करते हैं, इस पर जड़ तत्व की छाप है। क्या छाप है इस पर? भय की, सारी जो रिएक्शंस हैं, क्रोध की, पैशन की, सारे जो एनिमल रिएक्शंस हैं, हम उसको अपने अंदर ले लेते हैं। तो वो जड़ तत्व चूँकि अपूर्ण है, मनुष्य जानता है अंदर में क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, लेकिन जड़ तत्व के अंदर प्रवेश करते ही उसकी समस्या शुरू हो जाती है। और साथ ही आधि व्याधि, रोग, मृत्यु, ये तो है ही उसके साथ जुड़े हैं। ये नहीं कि कोई खराब है या अच्छा है, सबको आती है मृत्यु आज के समय में। क्यों? क्योंकि जड़ तत्व का ये स्वभाव है। इसका हल क्या है? इसका हल Sri Aurobindo माता जी कहते हैं, और वह जड़ तत्व का ही रूपांतरण। जैसे मन अहंकार के मोड से काम ना करके एक प्लेनरी इल्यूमिनेशन, भगवत प्रकाश के रूप में काम करे। वो कोई चीज से बंधे ना, केवल सत्य से बंधे, किसी व्यक्ति से, विचारधारा से ना बंधे, वो बंधे केवल सत्य से। अगर कोई विचारधारा प्रकट कर रही है उस सत्य को एक समय पर, बहुत अच्छी बात है, पर अगर वो प्रकट नहीं कर रही है तो वो भी चली जाए।
उसी प्रकार से हृदय, वो बंधे केवल भगवान के प्रेम से और उसको सारी सृष्टि में बिखेरे। प्राण, वो बंधे केवल भगवान की ऊर्जा से, भगवान से, भगवान की शक्ति से, उससे चालित हो। लेकिन जड़ तत्व कंप्लीटली रिफ्यूज करता है। जड़ तत्व ऐसा तत्व है कि आप उस पर कितना भी आध्यात्मिक प्रकाश, आध्यात्मिक शक्ति उड़े लो, वो वैसे ही रहता है निष्क्रिय। और उसका एक प्रमाण होता है कि जब हम लोग अशक्त अवस्था में चले जाते हैं, तमस की अवस्था में चले जाते हैं, रुग्ण हो जाते हैं, निद्रा हमें ओवरटेक कर लेती है, उस समय आप बोलो चलिए उठिए जरा ध्यान करिए, ट्रेनिंग कराई जाती है उसमें। लेकिन उस ट्रेनिंग में आप केवल जड़ तत्व को डिसिप्लिन कर रहे हैं, रूपांतरित नहीं कर रहे हैं। पर ये ट्रेनिंग का ये हिस्सा होता था कि आपको उठना है, आपके पास कोई चॉइस नहीं, आपको नींद आ रही है, ध्यान कर रहे हैं, लेकिन आपको बैठना है ध्यान करने। इसके द्वारा क्या करते थे, जड़ तत्व की जो कठिनाई को हम थोड़ा सा प्रयास करते थे कि हमारे मार्ग में बाधा ना पड़े, लेकिन जड़ तत्व उससे चेंज नहीं होता था। फिर भी निद्रा होती थी, फिर भी आहार की आवश्यकता है, फिर भी इंसान के अंदर वही वृत्तियाँ होती थी, नेचर नहीं चेंज होता था। तो माता जी यही बताती हैं, श्री अरविंद माता जी, जब तक जड़ तत्व रूपांतरित नहीं होता तब तक किसी न किसी रूप में पीड़ा मनुष्य के साथ जुड़ी रहेगी। और जड़ जड़ तत्व के का रूपांतरण का मार्ग श्री अरविंद माता जी ने जो अतिमानसिक योग बताया है, जिसके बारे में हम लोग बहुत बार चर्चा भी और सब माता जी श्री अरविंद की वाणी में है। तो इस प्रकार से पीड़ा हमें मार्ग भी दिखलाती है। माँ कहती है the problem and the solution they exist together. जहाँ जिस चीज से पीड़ा हो रही है वहीं आपको उसका हल भी मिलेगा। हृदय छटपटा रहा है, क्यों? क्योंकि वो किसी भी कारण, चाहे उसको प्रेम वापस नहीं मिल रहा है या जो भी, तो इसका मार्ग कहाँ से मिलेगा? उसी स्पॉट पर मिलेगा। कैसे? हृदय के अंदर से और शुद्ध भाव को लाना। मन छटपटा रहा है, क्यों? क्योंकि मेरी ओपिनियन इसकी ओपिनियन अलग है, मैं प्रूव करना चाहता हूं एक पॉइंट। मन को एक ऐसी विशालता में ले जाना जहाँ दोनों का सत्य प्रकट हो जाए। प्राण छटपटा रहा है क्योंकि प्राण की गति सीमित हो गई है, तो उसको असीम के साथ जोड़ देना। शरीर अपूर्ण है, नाना प्रकार की व्याधियाँ हैं, इसका उत्तर कहीं और नहीं मिलेगा। जड़ तत्व के ही अंदर वो शक्ति, वो ऊर्जा छिपी है जो जड़ तत्व को पूरी तरह बदल सकती है। और अतिमानसिक शक्ति, माता जी की कृपा, वो वास्तव में जड़ तत्व के अंदर जो छिपी शक्ति है उसी को निकालेंगी। तो you have to face the challenge of life. जब हम चैलेंज को फेस करते हैं तब हमारे जड़ तत्व के अंदर से वो शक्ति निकलती है जो पोषित करती है शरीर को, और शरीर के अंदर भी पीड़ा को दूर करने की क्षमता, जिसको हम अगर मेडिकल टर्मिनोलॉजी में कहें तो दो प्रकार की आजकल इम्यूनिटी की बात हो रही है, दो प्रकार की इम्यूनिटी होती है। एक होती है नेचुरल इम्यूनिटी और दूसरी होती है आर्टिफिशियल इम्यूनिटी। तो नेचुरल इम्यूनिटी क्या होती है? आप कुएँ का पानी पी लेते हो, नल का पानी पी लेते हो, आपको कुछ नहीं होता। प्रमाण है कि नहीं इसका? हम सब ऐसे बड़े हुए हैं। और आर्टिफिशियल इम्यूनिटी क्या होती है? आप पानी को एक बड़ा पैकेज करके उसमें आप वो ना पियोगे तो बीमार हो जाओगे। अब हमने वो नेचुरल इम्यूनिटी लूज कर दी है। नेचुरल इम्यूनिटी कैसे डेवलप होती है? जब आप चैलेंजेस को फेस करते हो और आपके शरीर के अंदर ही गति रोग निरोधक क्षमता विकसित होती है। ये सबके शरीर, पूरी इवोल्यूशन की हिस्ट्री है ये। ये कोई नई साइंस थोड़ी आ गई है, ये ओरिजिनल साइंस है। ओरिजिनल साइंस क्या है इवोल्यूशन की? ओरिजिनल साइंस यही है कि चैलेंजेस मिलते हैं हर एक ऑर्गेनिज्म को, वो अपने ही शरीर के अंदर से ऐसे तत्व प्रकट करता है और चैलेंज को लांग करके आगे बढ़ता है। Isn't it pure science? पूरी बायोलॉजी यही चीज दिखा रही है। इसका प्रमाण आज सौ साल की मेडिकल साइंस में नहीं है, इसका प्रमाण लाखों वर्षों की मिलियन ईयर्स की इवोल्यूशनरी बायोलॉजी है। लेकिन अब हमारी क्या समस्या है? हम मरे ना, तो वो भाव कौन सा है? वो भाव अज्ञान का भाव है। आप मरोगे <laughs> जब तक शरीर शरीर एक हिंदी में कहते हैं बकरे की माँ, बकरे की माँ कब तक खैर बनाएगी, मृत्यु द्वार खोज लेगी। ये हमारे ग्रंथों में बड़े सुंदर ढंग से बताया है। लास्ट एफर्ट किया था सब बाहरी तरीकों से, अल्टीमेट पीपीई किट बना करके बचने का उपाय वो हिरण्यकश्यप ने किया था। ऐसे ना मरूं, वैसे ना मरूं, अंदर ना मरूं, बाहर ना मरूं, सुबह ना मरूं, रात को ना मरूं, मनुष्य से ना मरूं, देवता से ना मरूं, पशु से ना मरूं, मतलब अब इसको अगर मॉडर्न लैंग्वेज में ट्रांसलेट कीजिए, वायरस से ना मरूं, बैक्टीरिया से ना मरूं, मैं पॉइजनिंग से ना मरूं, एक्सीडेंट से ना मरूं, आपने सब कर दिया, हार्ट अटैक से, जितनी दवाइयाँ सब आपने बीमारी के नाम पूरा आपने पकड़ करके किताब ब्रह्मा जी के हाथ में थमा दी, कहा इस किसी बीमारी से मैं ना मरूं, तो ब्रह्मा जी ने कहा तथास्तु, बहुत अच्छी बात है। <laughs> अगले साल एक नई बीमारी आ गई। <laughs> अब आपके वो किताब में लिखी नहीं थी। Isn't it? This is Hiranyakashyap's gospel. हम अभी भी वही पढ़ रहे हैं। वैसे हम भगवान भगवान करते हैं, काम वही कर रहे हैं। हिरण्यकश्यप की गॉस्पेल पढ़ रहे हैं। प्रहलाद की गॉस्पेल क्या है? वो कहते हैं भैया ऐसे या वैसे, हरि हरि हरि। <laughs> हमने दे दिया हरि के हाथ में, अब सौंप दिया इस जीवन का सब भार तुम्हारे हाथों में, अब जीत तुम्हारे हाथों में और हार तुम्हारे हाथों में। नमस्ते।